दोस्तों स्वागत है आपके अपने जनरल Civil Site Visit में। दोस्तों एक दिन पहले वीडियो डाला था स्लैब की कास्टिंग का कि जिसमें हमें वाइब्रेटर यूज़ करना चाहिए, कितना करना चाहिए। तो उसी में पूछा था कि मैंने इस पे वीडियो बनाऊं कि नहीं बनाऊं, तो उसी कमेंट के आधार पे मैं वीडियो बना रहा हूं कि जो वाइब्रेटर होता है वो काफ़ी कॉन्ट्रैक्टर यूज़ नहीं करते हैं, तो एक बहुत बड़ी मिस्टेक की जाती है। तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि वाइब्रेटर जो यूज़ किया जाता है वो कितना इंपॉर्टेंट है, और अगर आप सिविल इंजीनियर हो, एज ए फ्रेशर हो, तो आपको नॉलेज होना चाहिए कि कैसे आप क्वालिटी कंट्रोल कर सकते हो वाइब्रेटर से। क्योंकि अगर ज़्यादा वाइब्रेटर किया, मतलब ज़्यादा Concrete में किया तो वो भी ख़राब है, अगर कम किया वो भी ख़राब है। क्यों ख़राब है वो सब आज मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। कंप्लीट वीडियो देखना, इस वीडियो में काफ़ी नॉलेज मिलेगा आपको, क्योंकि ये चीज़ें आपको कोई साइट पे भी नहीं बताएगा और ऐसे इस चीज़ को सीरियस लेते भी नहीं है। तो वही आज मैं आपको क्लियर करूंगा, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और अगर वीडियो पसंद आएगी तो ज़रूर लाइक करना उसको। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात यह है कि काफ़ी जगह मैंने देखा है कि वाइब्रेटर मारा ही नहीं जाता। क्या करते हैं, कुछ भी जहाँ तो कोई डंडा वंडा ले लेंगे उससे करेंगे, उससे खांचेंगे उसको, या सरिया ले लेंगे उससे खांचेंगे, उससे बराबर कुछ नहीं होता है। जो आपने देखा होगा कि आपकी स्लैब लीकेज करती है, क्यों करती है, यही मेन रीज़न है। उसको अच्छे से वाइब्रेट नहीं किया है, कम से कम पाँच से पच्चीस परसेंट उसमें पोर्स बचते हैं। जैसे आप Concrete करोगे, उसका अगर स्लम्प ज़्यादा भी है तब भी उसमें पाँच से पच्चीस परसेंट उसमें पोर्स बने रहेंगे, और वो पोर्स क्या करते हैं, Concrete को पोरस और परमिएबल बनाते हैं, जिससे क्या होता है, जैसे बारिश पड़ेगी तो धीरे धीरे पानी सोखना, नीचे आपके ड्रॉप्स गिरने स्टार्ट हो जाएंगे। तो हमेशा आपको वाइब्रेटर यूज़ करना है। और रही बात यूज़ करने की कि कैसे उसको प्रॉपर वे से आप यूज़ करोगे, तो मैं बताऊं कि देखो ये अलग प्रैक्टिस होती है हर जगह। जो जो पीपीसी है, पोर्टलैंड सीमेंट एसोसिएशन, वो कहती है कि आपको मिनिमम आपको पाँच से पंद्रह सेकंड तक आपको वाइब्रेट करना चाहिए। और अगर मैं रियल प्रैक्टिस की बात करूं, अगर हम जो साइट पे काम करते हैं तो हमारा क्या है, जो हमने प्रैक्टिकल चीज़ों से सीखा है, जो हम करवाते आए हैं कि जहां भी आपका वाइब्रेशन आपको करनी हो तो वो करो एक फुट के दायरे, मतलब तीन सेकंड पर एक फुट, मतलब तीन सेकंड तक एक जगह डालो, फिर तीन फुट, मतलब एक फुट, सॉरी एक फुट आगे ले जाओ, फिर तीन सेकंड डालो, फिर एक फुट आगे ले जाओ, मतलब ऐसे प्रॉपर वे से घुमाना होता है वाइब्रेटर को। और उसकी जितनी डेप्थ है उसका फिफ्टी परसेंट उसको डालो, जहाँ भी जितनी उसकी डेप्थ होगी। क्योंकि क्या किया जाता है, कई जगह सिर्फ ऊपर ऊपर वाइब्रेट किया जाता है। और प्रॉपर एक चीज़ देखना कि इसका फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड होता है, सब चीज़ों पे डिपेंड होता है। तो इसका डायमीटर मतलब मेन करता है, जो नीडल आगे यूज़ की जाती है उसका डायमीटर मेन है कि काफ़ी आती है नीडल चालीस एम एम, साठ एम एम, अस्सी एम एम, तो काफ़ी टाइप की नीडल आती है। तो आपको डिपेंड करना कि किस हिसाब से आपको नीडल यूज़ करनी है। देखो अगर प्रॉपर बेस से आपने वाइब्रेशन नहीं की तो आपके हनीकॉम्ब ऐसे दिखेंगे, मतलब हनीकॉम्ब बनेगा जो आप देखा होगा कि जैसे आप सामने देख रहे हो ऐसा आपको स्ट्रक्चर दिखेगा। ये काफ़ी ख़राब चीज़ है, इसको अगर, अगर आप अच्छे से परफेक्ट से अगर आपकी स्लैब में ये निकला तो अगर इसको आप सही से करोगे भी तब भी इसमें लीकेज होने के चांसेस काफ़ी बन जाते हैं और सरिया ख़राब होने के चांसेस काफ़ी हो जाते हैं। तो कभी नहीं करना है ऐसी चीज़। और दूसरी चीज़, अगर वाइब्रेशन आपने ज़्यादा कर ली, मतलब जैसे मैंने बताया पाँच से पंद्रह सेकंड मैंने बात की, अगर उससे भी ज़्यादा कर दी तो क्या दिक्कत होगी कि जो सरिया जो एग्रीगेट होता है वो सेग्रीगेशन हो जाती है। उसका मतलब जो आपकी एग्रीगेट होगा, कपची होगी, वो अलग हो जाएगी, सीमेंट अलग हो जाएगा, सैंड अलग हो जाएगी। तो वो मतलब एक, एक सेक्शन जो होगी वहाँ वीक सेक्शन बन सकती है। तो हमेशा आपको ध्यान देना है कि ना तो आपको वाइब्रेटर ज़्यादा यूज़ करना है ना उसको कम यूज़ करना है, प्रॉपर वे से करना है। पाँच से पंद्रह सेकंड तक आप किसी भी लिमिट तक उसको यूज़ करो, या तीन सेकंड पर फीट, मतलब हर फीट पे तीन सेकंड करते जाओ अच्छे से। और हो सके, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर यूज़ नहीं करते हैं, थोड़ा कॉस्टली पड़ता है क्यों जो इलेक्ट्रिक वाइब्रेटर है, तो आप उसको अपने जो भी कॉन्ट्रैक्टर से काम करवाओगे उसको मस्ट कहो कि आपकी स्लैब में वाइब्रेटर यूज़ होना मस्ट है। अगर वाइब्रेटर यूज़ करोगे आपकी स्लैबेज स्लैब की लीकेज भी रुकेगी और भी इसके काफ़ी स्ट्रेंथ बढ़ती है। मतलब मैंने कहा है कि वाइब्रेटर से काफ़ी इफेक्ट पड़ता है स्ट्रेंथ पे कि जो आपकी स्लैब होगी ना, अगर जिस स्लैब में वाइब्रेटर यूज़ किया होगा और जिसमें नहीं किया होगा, पंद्रह परसेंट का उसमें इफेक्ट पड़ता है, उसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज़ होती है। और एक अगली चीज़ तो सामने आप देख रही हो, अगर वाइब्रेटर यूज़ नहीं करोगे आप तो ऐसा आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो ये छोटा सा टॉपिक था, आई होप आपको समझ आया होगा। आपको जो भी टॉपिक चाहिए कमेंट करो, मैं उस पर वीडियो लेके आऊँगा ज़रूर। Thank you guys.